नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आकांक्षा मिश्रा। 7 सितंबर 2022 को कन्याकुमारी से शुरू हुई भारत जोड़ो यात्रा आखिरकार अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच गई है। देश के 14 राज्यों से गुजरते हुए 3970 किलोमीटर की दूरी तय करके जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर के लाल चौक पर तिरंगा फहराकर राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा का समापन किया। इस दौरान श्रीनगर के शेर-ए-कश्मीर स्टेडियम में बड़ी रैली का आयोजन भी किया गया और इस समापन रैली में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल समेत विपक्षी दलों के कई बड़े नेता भी शामिल हुए। श्रीनगर में मौसम बहुत सर्द रहता है। लगातार बर्फबारी के बीच राहुल गांधी के साथ उनकी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा, कांग्रेस के कई बड़े नेता और पार्टी की जम्मू कश्मीर यूनिट के नेता और कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। इस पूरी यात्रा के दौरान राहुल गांधी बार-बार बस एक ही बात कहते हुए नजर आते थे कि उनकी यात्रा का कोई भी राजनीतिक या चुनावी मकसद नहीं है, बल्कि देश भर में प्रेम, भाईचारा, सांप्रदायिक सद्भावना और एकता का संदेश फैलाना है। यही नहीं, इसी सद्भावना की मिसाल पेश करते हुए राहुल ने इस यात्रा की शुरुआत और आखिरी पड़ाव पर भी विपक्ष के कई नेताओं को बाकायदा आमंत्रित किया था। तो क्या देश में नफरत के खिलाफ मोहब्बत की दुकान खोलने में सफल हो पाए हैं राहुल? भारत जोड़ो यात्रा से कितना पूरा हुआ कांग्रेस का मकसद, राहुल को क्या मिला? आइए पूरा वाक्य समझते हैं। दरअसल यात्रा के दौरान जगह-जगह भाषण देते हुए और मीडिया से मुखातिब होते हुए राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर कई बार निशाना साधा और गंभीर मुद्दों जैसे बेरोजगारी, महंगाई, भारत के सीमा क्षेत्र में चीन की दखलंदाजी पर भी सवाल उठाए। देश की मीडिया को भी निशाने पर लेते हुए राहुल ने कई बड़े उद्योगपति जैसे गौतम अडानी और मुकेश अंबानी को भी कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया। सबसे बड़ी बात यह है कि इस यात्रा से पहले कई सवाल थे कि राहुल गांधी हासिल क्या करना चाहते हैं, क्या वो विपक्ष को एकजुट कर पाएंगे, क्या वो कांग्रेस को फिर से पुनर्जीवित कर पाएंगे। देखिए, इस यात्रा के जरिए राहुल ने उन सभी तमाम सवालों को खारिज कर दिया है जो उन पर समय-समय पर उठते रहते थे। पहले कहा जाता था कि राहुल गांधी पार्टी में अध्यक्ष पद नहीं छोड़ेंगे, उन्होंने अध्यक्ष पद छोड़ दिया। फिर कहा गया कि वो खुद अध्यक्ष बन जाएंगे, लेकिन वो भी नहीं हुआ। इसके बाद कहा गया कि अध्यक्ष के चुनाव को टाल दिया जाएगा, लेकिन वो भी नहीं टला और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और फिर देशव्यापी यात्रा यानी भारत जोड़ो के जरिए राहुल गांधी ने एक मजबूत और गंभीर नेता की छवि भी बनाकर सबको दिखा दी। विपक्ष और सोशल मीडिया ट्रोल की तरफ से राहुल गांधी का मजाक बनाते हुए मीम शेयर किया जाता था। अब ये मीम पहले की तुलना में काफी कम हो गए हैं।
और राहुल गांधी के लिए पॉजिटिव कंटेंट सोशल मीडिया पर बढ़ चुका है। यात्रा के दौरान राहुल का आम लोगों से मिलना, उनसे बातें सुनना, उन्हें गले लगाना, बच्चों को प्यार करके उन्हें टॉफियां देना, बुजुर्गों का सहारा बनना और बुजुर्गों को सहारा देना, ये सभी तस्वीरें राहुल गांधी की एक सकारात्मक छवि को पेश करती हैं। इस यात्रा ने राहुल गांधी को बहुत कुछ दिया है। जमीन पर उतरकर हिंदुस्तान को पास से देखने से लेकर देश के हर गंभीर मुद्दे को समझने का ये जो प्रयास है, वो अफ्रीका से भारत लौटे महात्मा गांधी ने भी किया था। देखिए, आपसे मैंने ये कहा था ना कि राहुल को इस यात्रा से क्या हासिल हुआ। इसका जवाब ये है कि राहुल की इस यात्रा ने मजबूत नेतृत्व के सामने एक ताकतवर विकल्प के रूप में खुद को स्थापित किया है। अब लोग राहुल गांधी को गंभीरता से ले रहे हैं। इसके अलावा राहुल गांधी विपक्ष के नेताओं में भी आगे निकल गए हैं। अब तक चाहे बंगाल की सीएम ममता बनर्जी हो या दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल, इन सभी नेताओं से राहुल गांधी खुद को आगे खड़ा कर चुके हैं। कांग्रेस में विद्रोहियों का जो कथित जी ट्वेंटी समूह था वो भी शांत हो चुका है और सभी ने राहुल गांधी के नेतृत्व को स्वीकार कर लिया है। अभी ये कहना बहुत जल्दबाजी होगा कि भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी या कांग्रेस को राजनीतिक रूप से कितना फायदा होगा, लेकिन अगर कांग्रेस अपने दम पर 100 लोकसभा सीट जीतने की स्थिति में भी पहुंच जाती है तो निश्चित रूप से विपक्ष का बड़ा चेहरा होंगे राहुल गांधी। जहां तक नफरत का माहौल है और उसको दूर करने की बात है, ये देश का मूल उद्देश्य है, स्वस्थ समाज के लिए जरूरी है और साथ ही साथ किसी तरह की नफरत, वैमन्य, छुआछूत या घृणा ना हो, ये देश के लिए बेहद जरूरी है। और अगर कोई राजनीतिक दल इस तरह का उद्देश्य लेकर आगे चलता है तो ये ठीक भी है। इसमें कोई शक नहीं है कि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान सांप्रदायिकता का मुद्दा उठाया, लोगों को मिलकर एक साथ रहने का संदेश दिया। राहुल गांधी के लिए सबसे अहम था कि देश की सबसे पुरानी और पहचान वाली पार्टी को पुनर्जीवित करना, और वो उन्होंने करने की पूरी कोशिश की है और किया भी है। यात्रा अब समाप्त हो चुकी है और राहुल गांधी बहुत से लोगों को अपने साथ लाने में कामयाब भी हुए हैं। हालांकि वो अखिलेश यादव, नीतीश कुमार, केसीआर और ममता को साथ नहीं ला पाए, लेकिन सवाल ये है कि विरोध किसने किया, आगे गठबंधन क्या शक्ल लेगा, ये सीटों के बंटवारे पर निर्भर करेगा। लेकिन राहुल कम से कम ये साबित करने में तो कामयाब ही हैं कि कांग्रेस का चेहरा वो है। यात्रा तो खत्म हो गई है और साथ ही पार्टी समेत राहुल गांधी के राजनीतिक करियर का पूरा परिदृश्य भी उसने बदल कर रख दिया है। क्या आपको भी यही लगता है कि राहुल की इस यात्रा का लाभ उन्हें आने वाले नौ राज्यों के विधानसभा चुनाव में मिलने वाला है? कमेंट करके हमें जरूर बताएं। फिलहाल के लिए मुझे दें इजाजत, अपना रखें ख्याल, नमस्कार।